असलम अलेकुम दोस्तों वीडियो में हम आपको उदाएंगे साओधी के लेटरिस में इपोर्टन डेडियो उनके लिए बहुत ही इंपोर्टन जो लोग अभी साओधी अरब यह मेरे तहम आपको बता दें कि अगर आप साओधी अरब में रहते हो तो आपके कापिल की क्या- दोस्तों साओधी अरब में अगर आप रहते हो या जनना चाहते हो आपका कपिल बेवकुफ नवना है इसलिए आपको कुछ जनकारी भी होना चाहिए सब सबले में आपको बता दें कि जैसे ही आपको आहां पर रहते हो तो आहां पर रहते रहते कुछ लोग किराये के मकान प्रफ़ान में रहते हैं ऐसे में आपका जो भी खर्चा घर का होने वाला है वो सारा खर्चा आपके कपिल को देना चाहिए और आपका कपिल देगा भी अगर नहीं देता है तो आप इसके लिए कंप्लेंड भी कर सकते हो इसके लावा जितनी भी जानकरी हम आपको लेबर डिपार्टमेंट में कर सकती हो इसके लावा अगर आप भोजन मतलब कोई भी खाना खाते हो तो उसका जो भी खर्चा आता है या आपको खाना देगा या आपका जो भी खर्चा है वो देगा इसके लावा भरती सुलक एकामा एकजिट रेंटरी भी जा एकजिट भ चीज़े एकामा और उसके नबिनिकन की जो भी फीस होगी या देरी होती है उसका जो भी जुर्बाना होगा इसके अलावा पुना परवेश और बीजर संबन देते जो भी सुल्क होगा वो आपका आपको कपिल देगा दोस्तों सुदियरब में अगर आप जाते हो तो वहां पर जो भी आपका कपिल है वो आपको स्वास्त बीमा देगा और ये अन्वार भी सुदि गबर्मेंट की तरफ से कर दिया गया इसके लाव हम आपको बता दें कि जो भी स्रामिक सुदियरब में जाते हैं उनके उपचार के लिए जो भी जरूरी चीज़े हैं वो भी आपक काम आने वाली है आपको किन-किन बिने पर आपका कपिल है आपका टिकट नहीं देगा क्योंकि आएसी स्थित से लोग गुजर चुके हैं और काफिलों को दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है मतलब यह है कि अगर आप सौदियरब में नहीं नहीं जाते हो तो वहां पर अगर आपने दो साल तीन साल पूरा कर लिया है तो आपको कपिल पूरी तरह से टिकर देगा कोई दिक्कत नहीं लेकिन अगर आप परिक्षा अवद के दोरान अनुबंध आपका समाप्त कर दिये जाता है इसके अलवा चिकिस्या परिक्षण में आप भी फाल हो जाते हो म आपने जाएंगे और ऐसी दिक्कतों से गुजरना होगा तो आपको काफी जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा इसलिए आपको सावधान रहना है इंडिया से या किसी भी देश से जा रहे हो तो आप अपना मिटका ले पूरी तरह से फिट करवा के ही जाएं ताकि आपको इस समस्या से दूर रहना पड़े